अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Assam Krishi TV चैनल पर आप सभी को मेरे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी बहुत ही अच्छा हूँ। तो आज मैं आपके सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर हाजिर हो चुका हूँ। तो एक्चुअली कभी-कभी क्या होता है, एक मादा खरगोश बच्चे जन्म देने के बस कुछ ही टाइम बाद मर जाते हैं, और कभी-कभी क्या होता है, एक या दो दिन जिंदा रहते हैं एंड उसके बाद मादा खरगोश जो है वो बच्चे को छोड़कर मर जाते हैं। कभी-कभी क्या होता है, एक या दो हफ्ते के बाद मादा खरगोश मर जाते हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता है मादा और बच्चे दोनों ही जिंदा रहता है, लेकिन बच्चे को जितना दूध चाहिए वो मादा के शरीर में जनरेट नहीं होता है। सो इन this case, इस मामले में आपको कैसे बच्चे को ख्याल रखना है, बच्चे को किसका कौन सा दूध पिलाना है, कितनी क्वांटिटी में पिलाना है, कितनी बार पिलाना है, कैसे पिलाना है, ये सब कुछ मैं आपके साथ इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। तो I think ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि आपके साथ ऐसा कभी हो, लेकिन दोस्तों अगर आपके पास Rabbit है तो अचानक ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले मेरा छोटा-छोटा दो रिक्वेस्ट है। अगर आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक कर दीजिए एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों welcome back to our channel. तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसका और कौन सा दूध Rabbit के बच्चे को पिलाना चाहिए जब उसका माँ मर जाते हैं और नहीं तो माँ के शरीर में बच्चे के लिए पर्याप्त दूध नहीं होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि आप Rabbit के बच्चे को बकरी का दूध पिलाइए, क्योंकि बकरी का दूध में बहुत ही प्रोटीन रहता है जो Rabbit के बच्चे के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। तो आप कभी भी गाय या भैंसों की जो दूध होते हैं वो पिलाने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि दोस्तों गाय या भैंसों का जो दूध होते हैं वो khargosh ke bacche डाइजेस्ट यानी हजम नहीं कर पाते हैं। दोस्तों अगर आपके पास कोई बकरी का दूध नहीं है तो अगर आपके आसपास पेट शॉप है तो वहाँ पर फार्मूला मिल्क मिलता है, खास करके कैट मिल्क, गॉट मिल्क, इस तरह का जो दूध है स्पेशली बच्चों को खिलाने के लिए, मतलब पेट्स एनिमल के बच्चे को खिलाने के लिए, तो आपको पेट शॉप या उस दुकान पर भी इस तरह का दूध मिलता है। वो भी आप अपनी Rabbit के बच्चे को खिला सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा अगर आपके पास बकरी का दूध अवेलेबल नहीं है। दोस्तों आप बात करते हैं कितनी क्वांटिटी में एक Rabbit के बच्चे को दूध पिलाना है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से सुनिए। अगर Rabbit के बच्चे न्यूबॉर्न से, तो न्यूबॉर्न से एक हफ्ते तक आपको दो से दो दशमलव पाँच मिलीलीटर पिलाना होगा। ये है न्यूबॉर्न से एक हफ्ते तक। जब khargosh ke bacche का एज एक हफ्ते पार हो जाते हैं तो एक हफ्ते से दो हफ्ते के अंदर पाँच से सात मिलीलीटर बच्चे को दूध पिलाना होगा। दो से तीन हफ्ते के अंदर बच्चे को सात से तेरह मिलीलीटर पिलाना होगा और तीन से छह हफ्ते के अंदर का जो बच्चे होता है उन बच्चे को तेरह से पंद्रह मिलीलीटर तक दूध पिलाना होगा और रोज टू टाइम्स मतलब दो बार पिलाना होगा मॉर्निंग एंड इवनिंग। दोस्तों अब मैं आपको दिखाऊंगा कि Rabbit के बच्चे को किस तरह दूध पिलाना है। तो मैंने वीडियो की शुरू में बोला था कि मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, तो चलिए हम प्रैक्टिकली उसको देखते हैं। दोस्तों ये जो आप दूध पीते बच्चे देख रहे हैं ये एक्चुअली मेरा नहीं है, मेरा एक दोस्त का है, क्योंकि अभी तक मेरे साथ ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ है एंड मैं ये चाहता हूँ कि किसी के साथ इस तरह की प्रॉब्लम ना हो। तो मेरे फ्रेंड के पास जो फीमेल Rabbit है वो एक्चुअली बच्चे के लिए अच्छी तरह दूध उत्पादन नहीं कर पा रहा है, इसलिए इस तरह दूध पिलाना पड़ रहा है। तो बच्चे को दूध पिलाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा लेना होगा। तो यहाँ पर मार्सेस के बॉक्स के अंदर जो छोटा छोटा लकड़ी के टुकड़े होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक छोटा सा लकड़ी का टुकड़ा लेना है एंड उसके एक हिस्से पर अच्छे से कस के प्योर कॉटन का जो रुई होता है वो लगाना है। तो मैं अच्छे से कस के लगाने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ कि जब आप बच्चे को दूध पिलाएंगे तो उस वक्त बच्चे के मुंह के अंदर वो रुई ना रह जाए। तो ये बनाने के बाद कितने दिन के बच्चे हैं उसी के हिसाब से जो दूध पिलाना चाहते हैं उस दूध को नाप लेना है। तो नापने के लिए आप जो है इंजेक्शन का सिरिंज होता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और नाप लेने के बाद उस लकड़ी के टुकड़े को जिस चीज़ पर आप दूध रखे हैं वहाँ पर उस लकड़ी के टुकड़े को डुबाना है एंड वो बच्चे के मुंह के सामने ले जाना है। तो जो दूध का जो सेंट है वो सूंघ कर बच्चे जो है खुद ब खुद दूध पीने लग जाएंगे। एंड दूध पीने के वक्त आप इस बातों पर ध्यान दें कि khargosh के नाकों से दूध बच्चे के शरीर में ना जाए, मतलब बॉडी के अंदर ना जाए, क्योंकि ये जाने से प्रॉब्लम भी हो सकता है। और दोस्तों जो दो हफ्ते या तीन हफ्ते के बच्चे हैं उन बच्चे को आप सिरिंज के ज़रिए भी पिला सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। एंड अगर आप दूध को बाउल के अंदर रखेंगे तो भी वो खुद ब खुद पी लेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो मिलते हैं कोई दूसरी वीडियो के साथ। खुश रहे, मस्त रहे, हमारे चैनल से जुड़े रहे। खुदा हाफिज।